हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप लोगों का AD SMART CLASSES में। हम लोग लेके आए हैं आप लोगों के लिए हिंदी की क्लासेस और हिंदी की क्लासेस में कल तेरह क्लासेस हो चुकी थी। कल की क्लास में हम लोगों ने पढ़ा था संधि। तो संधि प्रकरण में बेटा हम लोग स्वर संधियाँ पढ़ चुके थे। हमने तीन भेद बताए थे, स्वर संधि, व्यंजन संधि और विसर्ग संधि। तो स्वर संधि हम लोगों ने पढ़ रखी थी, पूरे जितने पाँच भेद थे, वैसे आठ भेद हैं संस्कृत में, लेकिन जो हमारी हिंदी हिंदी में बताया गया पाँच भेद, उसी से आपके पेपर में लगभग वहाँ से आ जाएँगे। तो हम लोग देखो, पढ़ने के लिए बहुत चीज़ें हैं, है ना, पढ़ने के लिए बहुत विशाल सिलेबस है, लेकिन जो हमारी परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण है हम उस पर चर्चा कर रहे हैं और उसी पर चर्चा की जाए तो वो ज़्यादा बेटर होगा। तो व्यंजन संधि और विसर्ग संधि बची थी हम लोगों की, तो व्यंजन संधि और विसर्ग संधि आज हम लोग उसका टॉपिक पे डिस्कस करेंगे। और इसके बाद जब हम लोगों की क्लासेस ख़त्म हो जाएँगी तो हम प्रैक्टिस सेट करवाएँगे, प्रैक्टिस बैच लेके आएँगे या जो भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस होंगे वो लगवाया करेंगे, जिससे फिर से रिकॉल हो जाया करेगा, फिर से आप लोग रिवाइज कर लोगे उन चीज़ों को। तो बेटा देखो, कल स्वर संधि में हम लोग देख लिए थे, स्वर संधि में हम लोगों ने पाँचों भेद पढ़ लिए उसके। अब आज हम लोग व्यंजन संधि पढ़ते हैं, ठीक। तो व्यंजन संधि में हमने क्या बताया था कि जो व्यंजन संधि है, व्यंजन संधि में बेटा व्यंजन वर्णों का, व्यंजन वर्णों का स्वर या व्यंजन के साथ जब संयोग हो, स्वर या व्यंजन के साथ इनकी संहिता हो के जो भी विकार उत्पन्न हो, वो हमारा क्या कहलाएगा? व्यंजन संधि कहलाएगा। उसमें स्वर संधि में क्या होता था? स्वर वर्णों का स्वर वर्णों के साथ जब मेल होता था, है ना, ऐसे ही तो था। स्वर वर्णों का स्वर वर्णों के साथ जब मेल उत्पन्न होता था, उससे जो विकार उत्पन्न होता था वो स्वर संधि कहलाता था। अब यहाँ पर यह है कि व्यंजन वर्णों का जब स्वर या व्यंजन वर्णों के साथ संयोग होता है, मेल होता है, उससे जो विकार उत्पन्न होता है वो हमारा क्या कहलाता है? व्यंजन संधि कहलाता है। देखो इसके कुछ एग्जाम्पल देख लो, पीडीएफ के थ्रू हम इसलिए लेके आए हैं क्योंकि आप ज़्यादा से ज़्यादा एग्जाम्पल्स देख सको और जितना आप उदाहरण देखोगे वही उदाहरण आपके प्रश्न पत्र में आ, आएँगे। तो मतलब जितना ज़्यादा से ज़्यादा हम टच में रहेंगे कि ये इसका एग्जाम्पल है, ये इसका है, तो वो हम ज़्यादा अच्छा कर सकेंगे। जैसे सट धन आनन, तो यहाँ पर देखो समझने वाली चीज है कि जो हमारा ये टा वर्ण है ये बेटा व्यंजन है। क्या है ये? ये व्यंजन है। ऐसे देख लो, अब दिख रहा होगा हमारी समझ से। तो ये जो हमारा टा वर्ण है, ये व्यंजन है और व्यंजन का स्वर के साथ संयोग हो रहा है। तो यहाँ पर जो भी संधि होगी, यहाँ जो भी मेल हो के विकार उत्पन्न होगा, वो हमारा किस संधि के अंतर्गत आएगा? व्यंजन संधि के अंतर्गत आएगा। अगर प्रश्न की प्रकृति सरल है तो वो सिर्फ़ सिर्फ़ आपको ये दे देंगे कि भैया सतगुरु से जो मिलके सदगुरु बना, अब ये सदगुरु में कौन सी संधि है? स्वर संधि है, व्यंजन संधि है, विसर्ग संधि है, या और कोई ऑप्शन दे दिया? तो आप इसमें ये देखोगे कि शत और गुरु, यहाँ पर तो दोनों व्यंजन है है ना? यहाँ पर आपको सडानंद दे दिया गया, सट धन आनंद। तो अब यहाँ पर आप कंफ्यूज ना होइएगा कि एक तो व्यंजन है और दूसरा हमारा स्वर है। तो व्यंजन का स्वर के साथ कैसे? तो होगा, व्यंजन संधि में केवल हमारा जो इधर का वर्ण होना चाहिए वो व्यंजन होना चाहिए। स्वर संधि में जितने भी आप वर्ण इधर वाले देख रहे होगे, इनमें सब में स्वर रहता होगा, लेकिन व्यंजन संधि में यहाँ सब में क्या रहेगा? व्यंजन रहेगा। तो ऐसे देख लेते हैं हम लोग, जैसे देखो, जैसे सट धन आनंद, तो अब यहाँ पर टा हमारा किसमें चेंज हो गया? डा में चेंज हो गया, है ना? टा किसमें चेंज हो गया? डा में चेंज हो गया। ऐसे चित धन रूप, देखो सभी के नियम भी अलग हैं, अभी हम नियम में चलेंगे और नियम बताएँगे। अभी आप एग्जाम्पल देख लो कि व्यंजन संधि है क्या। चित धन रूप, तो यहाँ पर देखो बेटा, टा हमारा किसमें चेंज हो गया? दा में चेंज हो गया, ठीक। सत धन उपदेश, तो यहाँ भी ता हमारा किसमें चेंज हो गया? दा में। सुप धन अंत, सुप धन अंत तो सुबंत, अच धन अंत अजंत, है ना? तो ये हमारे सुबंत, सुप से पा से ये अपने तृतीयाक्षर में चला गया। पा हमारा प्रथमाक्षर होता है ना, और प फ ब तृतीयाक्षर में चला गया। तो अभी नियम आपको बताए जाएँगे कि ऐसा तृतीयाक्षर में क्यों चला गया, कौन कौन से वर्ण हैं जो तृतीयाक्षर में चले जाते हैं, अघोष और घोष के साथ में होके अघोष भी घोष बन जाते हैं, है ना। तो एग्जाम्पल अभी समझो कि ये हमारे व्यंजन संधि है। अगर यहाँ पर आ जाए आप लोगों को लिखने को कि सदगुरु में या तद्रूप में या सुबंत में कौन सी संधि है, तो आपका पहले तो सिंपल सा आपका जवाब होगा कि इसमें हमारी व्यंजन संधि है, ठीक। ऐसे देखो, दिग्ज्ञान का हमारा प्रथमाक्षर है बेटा, और का हमारा किसमें, तृतीयाक्षर में, इसको चेंज कर दो तो क्या हो जाएगा? दिग्ज्ञान। यही देखो लिखा होगा दिग्ज्ञान में, वही देखो लिखा भी है ये दिग्ज्ञान, है ना। इसके बाद जैसे ता भी हमारा दा में चेंज हो गया, तो अब क्या बन जाएगा? देखो यहीं से बना लो, ता को दा में बेटा चेंज कर लो, वही तो लिखा है, है ना। यहां पर आ, पा को इसके तृतीयाक्षर बा में चेंज कर दो, देखो वही लिखा है कि नहीं लिखा। यहां ता को दा में चेंज कर दो। बताओ ये संधियां इसलिए देखो ये सिंपल हैं, व्यंजन संधि विसर्ग संधि इनमें कोई ज्यादा खास वो नहीं है। इनमें आप जो प्रयुक्त कर रहे हो शब्दावली या आप जल्दी से बोल के इनको देख लो, आपको वही शब्द निकलेगा, है ना। जैसे सुपधन अंत, सुप अंत, सुपंत, सुबंत, सुबंत, धीरे धीरे बोलते जाओ, स्पीड में बोलते जाओ, सुबंत निकलेगा, है ना। तो ऐसे करके उद्विग्न उद्विग्न उद्विग्न, तो ये ता हमारा दा में चेंज हो जाएगा, उद्विग्न। बताओ यहाँ हमने क्या चेंज किया? कुछ चेंज नहीं कर रहे हैं ना, केवल वो अपना प्रथमाक्षर तृतीयाक्षर में चला गया। उतधन यान है, उद्यान कर दो, है ना, तो कोई नई चीज तो नहीं है। अब देखो ऐसे उतधन घाटन उद्घाटन हो जाएगा, है ना, यही ता हमारा दा में। हाँ ये जरूर है कि आप लोगों को मान लो किसी ने ये शब्द दे दिया उद्घाटन, इसका संधि विच्छेद करिए, तो आप इसके लिए दा है, आपको दिमाग में जाना चाहिए कि ये तृतीयाक्षर है, ये पहले प्रथमाक्षर में रहा होगा तभी तो ये तृतीयाक्षर में चेंज हुआ। तृतीयाक्षर मतलब समझ रहे हो ना, जैसे प फ ब क ख ग, का आपका प्रथमाक्षर है और गा आपका तृतीयाक्षर है, चा आपका प्रथमाक्षर है और चा छा जा, जा आपका तृतीयाक्षर है। जैसे देखो अच धन अंत, वेरी गुड, अजंत बन गया, चा को चा जा में चेंज कर दिया हमने प्रथमाक्षर को तृतीयाक्षर में। बताओ बेटा कोई समस्या? सदीक्षा, तो सदीक्षा में देखो अब यहां पर ये पक्का ता रहा होगा पहले, तो सत धन इच्छा, यहां आप इसको देखो दा में चेंज कर दो, ये ई के मात्रा यहां लग जाएगी, ये ई यहां से हट जाएगा, सदीक्षा बन गया। बताओ है ना सिंपल। आगे चलें हम लोग, जगत गुरु, तो जगत धन गुरु जगत गुरु बन जाएगा, तत्धन उपरांत तदुपरांत हो जाएगा। इसके एग्जाम्पल समझ गए होंगे। ये सब व्यंजन संधि में आते हैं, ठीक। अब इसके बेटा नियम देख लो। देखो लिखा है कि यदि अघोष वर्णों के बाद, अघोष वर्णों के आगे, आगे का मतलब बाद में, है ना, अनुनासिक व्यंजन आए तो अघोष वर्ण अनुनासिक व्यंजन में परिवर्तित हो जाता है। देखो ये हमारा अघोष है और इसके बाद हमारा अनुनासिक आ गया, दिक का हमारा कैसा है? अघोष है। और ना कैसा है? अनुनासिक है। भाई जो पंचम, पंचमाक्षर हैं वो सब कैसे होते हैं? अनुनासिक होते हैं। तो जो अनुनासिक हैं अगर वो अघोष के बाद आए, अघोष वर्ण के आगे, आगे का मतलब जैसे ये दो हैं, अब इसका आगे यही तो हुआ, बाद में बोल सकते हो, पर में बोल सकते हो, ठीक। जैसे प्रत्ययों का विधान बाद में किया जाता है, प्रत्यय परश्च, ठीक। तो यहाँ आगे की जगह बाद में लिख लो, ठीक। नहीं तो कुछ बच्चे बोलेंगे कि सर जैसे ये है सत नारी, तो सत के आगे तो ये हुआ है ना, कहने वाले का तात्पर्य आगे का मतलब यहां से, ठीक। तो आप बाद वाला ज्यादा समझो। यदि अघोष वर्ण के बाद में अनुनासिक व्यंजन आए तो अघोष वर्ण हमारा किसमें चेंज हो जाता है? अनुनासिक व्यंजन में चेंज हो जाता है। देखो जैसे बेटा दिक और नाथ, यहां पर क्या लिखा है? दिक और नाथ, दिक नाथ। तो कह रहे हैं कि जो हमारा अघोष वर्ण होगा, ठीक बात समझ में आई, जो अघोष वर्ण होगा वो भी भाई साहब अनुनासिक में चेंज हो जाएगा। अब ये का का पंचमाक्षर क्या होता है? इंगा ही तो होता है, दिग्नाथ हो जाएगा, ठीक, वही लिखा होगा, देखो लिखा है ना। जैसे देखो सत धन नारी, अब बेटा देखो यहां ता आपका चेंज हो जाएगा अनुनासिक में, तो ता वर्ग का पंचमाक्षर क्या होगा? ना होगा, तो यहां पर ऐसे लिख दो तन नारी। कोई समस्या? जैसे देखो जगत धननाथ, अब यहां ये नियम लग रहा है कि नहीं लग रहा? भाई पहले हमारा अघोष वर्ण है, अघोष वर्ण के तुरंत बाद अनुनासिक आया, तो अघोष वर्ण किसमें चेंज हो जाएगा? अनुनासिक में चेंज हो जाएगा। अब ये ता वर्ग का अनुनासिक व्यंजन कौन सा है? ता था द ध न। तो बस बेटा यहां पर ना लगा दो, आधा ना लगाओगे तो ऐसे लिख दो, और ये नाथ को ऐसे ही लिख दो, जय जगन्नाथ, है ना। तो जगन्नाथ में हमारा जगत धननाथ ये हो जाएगा। जगन्नाथ में समास कौन सा है? आज समास भी पढ़ाएंगे तुम लोगों को, संधि हो जाएगी तो समास पढ़ा देंगे। तो देखो बेटा ये कुछ देख लो आप लोग इसके एग्जाम्पल।
ठीक, अब देखो जैसे सन्मार्ग है तो सन्मार्ग में क्या हो जाएगा? ता का ना कर दो, ता को बेटा ना कर दो, सन्मार्ग, चिन्मय, विद्युन्माला, जगन्नाथ, बताओ क्या दिक्कत है इसमें? जरा से चेंजमेंट करना है है ना? केवल जरा से समझने वाली चीज़ है कि भैया इसको हम ये कर देंगे। ठीक, आगे देखते हैं। देखो, कह रहे हैं, दूसरा नियम हमारा ये कहता है, यदि ता दा इसके बाद चा या छा आए, ठीक तो ता दा चा में और ता दा के बाद जा आए तो जो हमारा ता और दा होगा वो जा में परिवर्तित हो जाएगा। ठीक, समझ रहे हो ना? मतलब जैसे ऐसे समझो, यदि ता और दा इनके बाद चा या छा आए तो बेटा ये चा में परिवर्तित हो जाएगा, ता और दा। समझ रहे हो? यहाँ तक समझ में आया? अगर ता या दा है, इसके बाद अगर चा या छा आ रहा है तो वो किसमें परिवर्तित हो जाएगा? चा में परिवर्तित हो जाएगा। अगर ता दा के बाद, इसी ता दा के बाद जा आ जाए, ठीक तो ये हमारा किसमें परिवर्तित हो जाएगा? जा में परिवर्तित हो जाएगा, ठीक। और अगर यही ता दा के बाद टा आ जाए तो वो हमारा टा में परिवर्तित हो जाएगा। देखो यहाँ पर भी चा और छा तो परिवर्तन तो चा चा ही हो गया ना। <coughs> ऐसे जा है तो जा में हो गया, जैसे अभी आप एग्जांपल देखोगे, उत धन ज्वल, उज्ज्वल, है ना? ऐसे ही टा में परिवर्तित हो जाएगा, डा आ जाए तो डा में परिवर्तित हो जाएगा। डा आ जाए अगर ता था दा के बाद, ता था ता और दा के बाद तो डा में परिवर्तित हो जाएगा। ला आ जाए तो भैया ला में परिवर्तित हो जाएगा। वैसे जब हम संस्कृत में संधियाँ पढ़ते हैं तो इसके सबके अलग अलग हैं। तोरली संधि में ता का ला हो जाता है, ठीक? तोरली, ये सूत्र होता है ता का ला में उत धन लेख उल्लेख। तो ता के बाद ला आ रहा है तो उल्लेख हो जाएगा, ता का ला में हो जाएगा। लेकिन ऐसे समझ लो कि ता दा के बाद चाछा आ रहा है, जा आ रहा है, टा आ रहा है, डा आ रहा है, ला आ रहा है, तो ये सब सीरियल से उसमें ता और दा इसी में परिवर्तित हो जाएगा। ठीक, देखो जैसे जैसे यहाँ पर एग्जाम्पल देख लो। आओ।
ये जा क्यों रहा है बार बार? तो बेटा इसमें हम लोगों ने ये देखा कि अगर प्रथम वर्ण हमारा इसका अंत्य वर्ण प्रथमा, इसका प्रथम शब्द जो है, इसमें ता और दा हो, ता दा के बाद अगर चा छा हो तो बेटा ये चा में हो जाएगा, ठीक? जा हो तो जा में चेंज हो जाएगा, टा हो तो टा हो जाएगा। कौन? ये ता और दा। कौन हो जाएगा? ता और जो दा है ये चेंज हो जाएँगे, ठीक? चा छा है तो चा में, टा है तो टा में, जा है तो जा में, ला है तो ला में, और अगर डा है तो डा में। अब देखो इसके एग्जाम्पल देख लेते हैं। जैसे उत धन ज्वल, तो बेटा ये बताओ ता के बाद क्या आ रहा है? जा आ रहा है ना? ता के बाद जा आया तो आपने नियम पढ़ रखा है कि ये जा में चेंज हो जाएगा, तो सिंपल सा इसको भी जा कर दो, लिख गया, ठीक। विपद जाल, ठीक, तो विपद जाल, अब दा के बाद जा आ रहा है तो जो दा है वो किसमें चेंज हो जाएगा? जा में चेंज हो जाएगा। तो देखो यही लिखा होगा विपद जाल, ठीक। तत् टीका, तो ता हमारा किसमें चेंज हो जाएगा? टा में। ये तो सिंपल सा है कि भैया ता दा के बाद अगर टा आ रहा है तो टा में, ला आ रहा है तो ला में, चा छा आ रहा है तो चा में, है ना, ऐसे करके। जैसे देखो शरद चंद्र, तो ये हमारा दा किसमें चेंज हो जाएगा? चा में चेंज हो जाएगा, शरद चंद्र बन गया। उत धन लंघन, अब देखो ता के बाद ला आ रहा है तो इसको भी ला में चेक कर दो, है ना। कोई कठिन लगा बताओ। अच्छा सिंपल सा हमने फार्मूला पढ़ लिया, जैसे इंग्लिश में पढ़ते हैं या तो ऐसे हिंदी में हमने पढ़ लिया कि भैया इनके बाद अगर ये आ जाए तो ये इसमें परिवर्तित हो जाएगा, चाचा आ जाए तो तादा चाचा में चा में हो जाएगा, टा आ जाए तो टा में हो जाएगा, ला आ जाए तो ला में हो जाएगा, डा आ जाए तो डा में हो जाएगा। कौन? ता और था, ठीक, ता और दा। ऐसे देखो उल्लास, तो उत धन लास, ता हमारा किसमें परिवर्तित हो जाएगा? ला में, ठीक। उच्छेद, तो यहाँ पर ता और ता भी हमारा किसमें हो जाएगा? चा में, उच्छेद बन जाएगा। सच्चिदानंद देख लो, अखंडम सच्चिदानंदम, है ना। तो देखो सत चित आनंद, तो ता हमारा किसमें चेंज हुआ? तो बेटा यहाँ पर चा हो जाएगा, तो सच्चित, अब ता के बाद आ रहा है, आ रहा है तो ता हमारा दा में हो जाएगा, तो सच्चिदानंद, ठीक। अगर इसका विच्छेद करने को आ जाए तो क्या बोलेंगे? सतचित आनंद। अच्छा सदानंद का करना हो तो कैसे बनेगा? सतधन आनंद, सदानंद। सच्चित करना हो तो सतधन चित, ठीक। आगे देखते हैं।
आगे देखो लिखा है, यदि ता दा, जो हमारा ता था या दा था, इनके बाद अगर शाह, कौन सा तालव्य शाह आए, ठीक, तो क्या हो जाता है, तो ता दा चा में और शा छा में, तो ये जो ता और दा हैं ये किसमें चेंज हो जाएंगे, चा में, और ये शा हमारा छा में परिवर्तित हो जाएगा, ठीक। और ता दा के बाद हा आए तो ये दा और हा में धा परिवर्तित। देखो जब ता के बाद या दा के बाद हा बोलेंगे तो दा के बाद हा बोलो, अच्छा धा, दोनों मिला के बोलो तो धा ही तो निकल रहा है भाई, धा जैसा ही तो निकल रहा है, धा दा और हा धा, है ना। तो वही बता दिया गया कि जो हा है वो दा में और जो हा है वो धा में परिवर्तित हो जाएगा। देखो ता और दा के बाद यदि हा आए तो कह रहे हैं कि जो ता और दा है वो बेटा हमारा दा में परिवर्तित हो जाएगा और हा हमारा किस में परिवर्तित हो जाएगा, धा में, ठीक। देखो हाँ यहाँ लिखा तो था, ये देखो ता दा है तो ये ता दा हमारा किसमें, चा में, चा हमारा छा में, ता दा है तो ये दोनों दा में और हा हमारा धा में, ये लिखा तो था, यहाँ लिखने की जरूरत नहीं थी, ठीक। तो ऐसे परिवर्तित हो जाएगा। इसके बाद देखो इसके एग्जाम्पल देख लेते हैं, ठीक। देखो एग्जाम्पल देख लो बेटा, जैसे उत धन हरण, उत धन हरण, तो देखो ता हमारा किसमें ता और दा किसमें चेंज हो जाएगा, अगर हा आ रहा है तो ता और दा दा में चेंज हो जाएगा और हा धा में चेंज हो जाएगा। तो देखो ता को उत धन हरण, ता को आप दा में चेंज कर दो और हा को धा में चेंज कर दो, तो क्या बन गया, और वही पूरा लिख दो उद्धरण, यही देखो मिलके बन रहा होगा, साथ में मिला के लिख दो उद्धरण। पद धन धति, तो इसमें पत धन हति, तो देखो ता हमारा दा में चेंज हो गया और ये धा में, तो पद धन पद्धति ऐसे बन गया। क्या बन गया, पद्धति, ठीक। अब देखो उत धन शिष्ट है, यहां पर आप लोग बताओ ता को हमने क्या बताया था, अगर ता के बाद शा आ रहा है तो ता या दा हमारा चा में चेंज हो जाएगा, चा में चेंज हो जाएगा, ठीक। और इसके बाद शा हमारा किसमें चेंज हो जाएगा, छा में। ये मात्रा ऐसे ही लगा दो, अब ये चा हमारा अंदर आ जाएगा।
ठीक? और ये ऐसे ही बना रहेगा, ऊ आगे कर दो, उच्छिष्ट बन जाएगा, वही देखो बना है है ना? तो ऐसे करके बेटा तत्, देखो तत् धन हित से क्या बन जाएगा बनाओ, ऐसे ही तत् धन हित, देखो यहाँ पर ऐसे देख लो, तत् धन हित, तो बेटा ता हमारा किसमें, दा में चेंज हो जाएगा, हा हमारा धा में चेंज हो जाएगा, ही की मात्रा लगी, ऐसे लगा दो लगा दो, तद्धित बन गया। बताओ समस्या कोई? तद्धित बन गया। चलो आगे देखते हैं हम लोग। देखो लिखा है यदि ह्रस्व स्वर के आगे, मतलब ह्रस्व स्वर के बाद में लिख लो, यदि ह्रस्व स्वर के बाद में छा आए, क्या आए? छा आ जाए, तो जो छा है उसके पूर्व चा का आगमन हो जाता है, चा का आगमन हो जाता है मतलब चा का आगम हो जाता है, चा आ जाता है छा के पहले। जैसे देखो ई धन छा, तो क्या बन गया? अच्छा ई छा, ई छा, ये जल्दी जल्दी बोलो सब लोग, और तेजी तेजी बोलो। इच्छा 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 इच्छा, क्या बना? इच्छा बोला ना, तो वो बेटा निकलेगा ही, यही संधि का कमाल है। इच्छा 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 इच्छा, सल्लेख सल्ले तट्टी का तट्टी का तट्टी का तट्टी का तट्टी का निकलेगा ही। तुम बोल तत् टीका रहे हो, सद आनंद सतानंद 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 सतानंद, तो वो सदानंद ही निकलेगा, है ना। चिदानंद चित, चित धनानंद चितानंद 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 चिदानंद, वो चिदानंद ही निकलेगा, है ना। तो ऐसे करके बोल के देख लिया करो। अनुधन छेद, देखो अनुधन छेद तो भैया ये बता दिया गया, अगर ये ह्रस्व स्वर है ना उ, अनु में उ हमारा ह्रस्व स्वर लगा है और ह्रस्व स्वर के बाद छा आ रहा है, तो बेटा क्या हो जाएगा? बोले छा के पहले चा आ जाएगा, अनुच्छेद हो जाएगा, परिच्छेद हो जाएगा, स्वच्छंद हो जाएगा, वृक्षाया हो जाएगा, पितृछाया हो जाएगा। बताओ क्या अंतर है? केवल चा लगा देना है। किसको संधियां बहुत टफ लगती थी? हाथ उठाओ। कौन था ऐसा मानव जिसे संधियां टफ लगती हैं? बताओ। अब संधियां टफ लग रही हैं? बताओ। जहां आपका ता है उसको छा में कर दो। देखो अगर स्वर ह्रस्व स्वर है उसके बाद छा आ रहा है तो आधा चा जोड़ दो। अब यहां देखो बेटा ह्रस्व स्वर है, आगे छा है, चा बना दो, बात खत्म। स्वर है ह्रस्व स्वर, आगे छा है, चा बना दो, कोई दिक्कत? देखो ऐसे ही आच्छादन आ है, छादन आ और छादन, तो यहां चा बना दो। तरुच्छाया छत्र छाया, बस बन गया।
ठीक, आगे देखते हैं। देखो एक अच्छा सा ये भी है फार्मूला या सूत्र या नियम जो भी कह लो, इसमें ये बताता है कि यदि ई उ ए स्वर के बाद सा आए, कौन सा? हाँ ये सा आए, मूर्धन्य वाला सा आ जाए, मूर्धन्य सा, ठीक, तो सा किसमें परिवर्तित हो जाए, सॉरी सॉरी गलती हो गई, ये बेटा हमारा कौन सा सा है? ये दंत सा है, और ये किसमें चेंज हो जाएगा? मूर्धन्य सा में। और ये वाला जो सा होता है ये बेटा तालव्य सा होता है, ठीक, वो थोड़ा गलती हो गई थी। तो जो हमारा दंत सा है वो किसमें परिवर्तित हो जाएगा? मूर्धन्य सा में। किसके बाद आए? ई ए और उ। जैसे देखो अभिधन शेख, तो अभी ई के बाद आ रहा है ना शाह, तो भैया अब यहां पर क्या हो जाएगा? ये वाला हो जाएगा अभिषेक। वी, ई के बाद सा आ रही है तो ये वाला कर दो। देखो सु, उ के बाद हमारा सा आ रहा है तो यहां ये कर दो, है ना, सुधन स्मिता सुस्मिता। इसके बाद नी सेचन, ई के बाद आ रहा है सा, तो इसको इस वाले सा में कर दो। अरे ऐसे लिखते ही हो, ऐसे जोड़ दो, बात खत्म, है ना। तो कहने का मतलब ये है निषाद, तो बस निषाद हो जाएगा। वी धन सम, तो ये वाला विषम हो जाएगा। देखो वी में हमारा ई है ना, और इसके बाद सम है, तो अब ये वाला सा है, तो अब ई के बाद सा आ रहा है तो सा को सा में चेंज कर दो, ये तो पूरा वही रहेगा, विषम बन जाएगा। बताओ बेटा कोई समस्या? आगे चलें, जल्दी जल्दी चल रहे थोड़ा, है ना। देखो कह रहे हैं कि यदि सा के बाद सा, था या ना आए, किसके बाद? सा के बाद। अगर ता आ रहा है, था आ रहा है, ना आ रहा है, तो ता के पहले का वर्ण टा, ठा और णा। देखो ता वर्ग के पहले कौन सा वर्ग आता है? टा वर्ग आता है, तो टा इधर ता, तो ता हमारा किसमें चेंज हो जाएगा? टा में। इसके बाद था, ता, तो टा के बाद ठा, और ता था दा धा ना, तो टा ठा डा डा णा, ऐसे तो ना डा में चेंज हो जाएगा, मतलब अपने परवर्ती वाले वर्ग में चला जाएगा। ठीक, किसमें चला जाएगा? परवर्ती वाले वर्ग में। जैसे ता वर्ग हमारा टा वर्ग में चेंज हो जाएगा। देखो, जैसे त्रिश ना, अब ये बताओ, त्रिश में हमारा शाह है, ये वाला मूर्धन्य, इसके बाद ये पंचमाक्षर है तो ये अपने परवर्ती वर्ग के पंचमाक्षर में चेंज हो जाएगा। तो बेटा यहाँ पर ये णा हो जाएगा, बाकी वही रहेगा। तो यहाँ क्या हो जाएगा? तृष्णा। ऐसे ही आप कृष्णा बना सकते हो तो कृष्णा बन जाएगा। ठीक, ये देखो लिखा भी है, कृष्ण में कृष्ण, है ना? कृष्ण और न तो कृष्ण हो गया। यही ना होता तो यहाँ ड़ा हो जाता, कृष्णा हो जाता। विष और नु तो यहाँ पर सा के बाद ना है तो आप यहाँ पर ना बना दो और ऊ की मात्रा लगा दो, बाकी पूरा वैसे ही लिख दो। विष्णु बन गया, ठीक? हाँ इसका विच्छेद ज़रूर याद रखिएगा, षष्ठ। तो सस और था, क्योंकि था ही हमारा ऐसा है जो ठा में जाएगा, ना नहीं चला जाएगा, ठीक? आगे चलें, समझ में आई ये चीज़? चलो, कुल मिला के इनके जितने एग्ज़ाम्पल देखते रहोगे बेटा, वो आसानी हो जाएगी। नियम उस समय याद आ जाएगा कि हाँ यार इसका ये हुआ करता था। देखो, जैसे अगर माँ के आगे स्पर्श, देखो, माँ के आगे क्या है? स्पर्श व्यंजन के अलावा अंतस्थ या ऊष्म व्यंजन आए। देखो, तीन प्रकार के व्यंजन बताए थे हमने स्पर्शी व्यंजन, अंतस्थ व्यंजन, ऊष्म व्यंजन और फिर संयुक्त व्यंजन बताए गए थे। तो कह रहे हैं कि अगर स्पर्श व्यंजन के अलावा संयुक्त सॉरी ऊष्म या आ, कौन से अंतस्थ व्यंजन आए तो वो क्या होता है? माँ अनुस्वार में बदल जाता है। जो हमारा पहले का माँ ये है, ये किसमें बदल जाएगा? अनुस्वार में। तो देखो जैसे लिखा है सम धन यम। तो देखो बेटा सम धन यम तो अब इसके बाद हमारा अंतस्थ व्यंजन आ रहा है कि नहीं आ रहा है? आ रहा है ना? यह हमारा कैसा है? अंतस्थ है। मतलब काखा, ये जो का वर्ग, चा वर्ग, टा वर्ग, ता वर्ग और पा वर्ग, इनके अलावा इनको छोड़ के, जो संयुक्त को छोड़ के जो बचे वो संयुक्त वो कैसे हैं? अंतस्थ और ऊष्म हैं। तो अगर वो आ जाएँ तो क्या हो जाएँगे? इनमें हमारा जो मकार है ये हमारा अनुस्वार में बदल जाता है। तो देखो अनुस्वार का मतलब हुआ ऐसे अंक की बिंदी लग जाएगी, ठीक? तो क्या बन जाएगा? संयम, है ना? आगे देखो, ऐसे ही सम और शय तो संशय बन जाएगा। सम धन हार है तो क्या बन जाएगा? संहार बन जाएगा। सम धन सार है तो संसार बन जाएगा। समधन रक्षक या वारा, ये भी अंतस्थ, तो संरक्षक ये माँ हमारा कुछ नहीं करना है, सीधा आपको इसको अनुस्वार में भेज देना है, ठीक? देखो ऐसे।
संरक्षक है, यहाँ बिंदी बना दो, इसको हटा दो। संसार है, संसार कर दो, सम में यहाँ बिंदी बना दो, इसको हटा के यहाँ लगा दो, संशय हो गया। ठीक, बस इतना सा करना है आपको। आगे चलते हैं हम लोग। हाँ यदि अनुनासिक व्यंजन माँ के पश्चात निर निरनुनासिक निरनुनासिक का मतलब अननुनासिक भी होता है, निरनुनासिक का मतलब जो अनुनासिक ना हो। ठीक, अनुनासिक व्यंजनों को छोड़कर अगर आए तो माँ के बाद वाले व्यंजन के अनुनासिक व्यंजन में बदल जाएगा। जैसे देखो, सम और कर तो यहाँ ये भी हमारा किसमें अनुनासिक में चला जाएगा, शंकर बन जाएगा। सम और तोष तो ये यहाँ ये भी हमारा अनुनासिक में बदल जाएगा। अनु अनुस्वार कैसा होता है? अनुनासिक इसमें लग जाएगा, ठीक। सम धन धी तो क्या हो जाएगा? संधि। ये मकार हमारा बिंदी में, इसमें अनुस्वार में चला जाएगा, संधि बन गया। कोई समस्या? आगे देखते हैं। हाँ। लिखा है, यदि मकार के बाद स्वर आए, मकार का मतलब माँ, अगर माँ या मकार मकार के बाद क्या आ जाए? स्वर आए तो माँ का माँ ही रहेगा। जैसे देखो, समधन आचार, क्या बन जाएगा? समाचार। देखो, माँ के बाद स्वर, वहाँ क्या था? माँ के बाद व्यंजन आते थे तो वो माँ हमारा अनुस्वार में चला जाता था। लेकिन अगर माँ मकार के बाद व्यंजन आ रहे, स्वर आ रहे हैं तो माँ मकार ही रहेगा। ठीक, समधन आचार क्या बन जाएगा? समाचार, सम आहार, समाहार, समधन उचित, समुचित। ठीक, ऐसे ही देखो, यहाँ बता दिया गया कि अगर सम उपसर्ग के बाद व्यंजन आए सॉरी सम उपसर्ग के बाद यदि का व्यंजन आए, कौन सा व्यंजन? का व्यंजन आए तो का के पूर्व सा का आगम हो जाता है। जैसे हमने कल संस्कृत की क्लास में बताया था, ये सा का आगम क्या हुआ? ये सा का आगम ऐसे हुआ, सुट का आगम होता है वैसे बेसिकली अगर देखा जाए पूरा डिटेल में तो सुट का आगम होता है, टा की हलंत्यम सहित संज्ञा हो जाती है, सुबचता है, ऊ की उपदेश अजनुनासिक सहित संज्ञा हो जाती है, और सुट की टा की हलंत्यम से, ठीक तस्य लोपा से लोप हो जाएगा तो केवल सा बचेगा। तो वही बता रहे हैं कि यदि सम उपसर्ग के बाद यदि का व्यंजन आए तो का के पूर्व सा का आगम हो जाता है। सा का आगम का मतलब हुआ बेटा आगम हो जाएगा तो सा भी आके बैठ जाएगा, वो किसी को और को नहीं हटाएगा, सा साथ में आ जाएगा। जैसे देखो समधन कृति, तो सम क्या हो जाएगा, अब ये मकार हमारा ऊपर चला जाएगा, ऐसे समझो।
ऐसे समझो, देखो जैसे आपका यहाँ पर लिखा है, सम धन कृति। इन्होंने बताया कि मकार का क्या हो जाता है, व्यंजन अगर का आ जाए तो पूर्व सा का आगम हो जाएगा। तो भैया सम और इसके बाद सा का आगम हो जाएगा और ऐसे बन जाएगा। भाई सा का आगम का ये हलंतिक सा है ना तो आधा सा ही बनेगा। अब ये मकार हमारा किसमें चला जाएगा? अनुस्वार में चला जाएगा। तो क्या बन गया देखो, संस्कृति बन गया। ऐसे ही आपका संस्कृत बनता है, ठीक? ऐसे ही आपका संस्करण बनता है, ऐसे ही आपका संस्कार बनता है, ठीक? तो बेटा ये आपके हो गए व्यंजन संधि हो गई आपकी कंप्लीट। और थोड़ा हम लोग देख लेते हैं जल्दी से विसर्ग संधि का, ठीक? विसर्ग संधि में आपको पहले विसर्ग दिखेगा, इसके बाद ये देखो कुछ अन्य उदाहरण है हम सर से बोल के आप लोगों को पीडीएफ उपलब्ध करवा देंगे। टेलीग्राम चैनल आप लोग सब्सक्राइब कर लिए, ज्वाइन कर लीजिएगा, तो उसमें क्या होगा कि आप लोग अपना पीडीएफ ये पा सकते हो, ठीक। इसके बाद देखो इसमें भी एग्जाम्पल दिए गए हैं, उतधन नयन उन्नयन, ठीक, जगत धन ईस जगदीश, अनुधन स्थान अनुष्ठान। देखो यहाँ पर वही हुआ, था ठा क्या हो गया, था में परिवर्तित हो गया ना, ये जो था है वो ठा में परिवर्तित हो गया है ना, टा टा में हो जाता है, अभी हमने इसके पहले थोड़ा बनाया। प्राक धन ऐतिहासिक, प्राग ऐतिहासिक का हमारा गा में चेंज हो गया, सतधन बुद्धि सद्बुद्धि हो गया, ठीक। तो ये बेटा जितने भी हैं अलम धन कृत, देखो वही आ गया, तो ये अलम और कृत, तो यहाँ पर मकार, यहाँ पर देखो सा नहीं आएगा, ठीक, कुछ अपवाद भी हैं तो अलंकृत हो गया, ऐसे करके आप देख लो। अब देखो विसर्ग संधि का क्या था, विसर्ग संधि में पहले विसर्ग होगा, उसके बाद स्वर या व्यंजन का मेल होगा। तो देखो विसर्ग का, विसर्ग का जब स्वर या व्यंजन के साथ, मतलब ऐसे आगे स्वर हो प्लस सॉरी पहले विसर्ग हो और उसका विसर्ग या उसका स्वर या व्यंजन से योग हो, स्वर या व्यंजन के मेल से जो भी विकार उत्पन्न होता है उसे हम विसर्ग संधि कहते हैं। क्या बोलते हैं उसको? विसर्ग संधि कहते हैं, ठीक। देखो सबसे पहले इसमें अब केवल एग्जाम्पल देख लो, जैसे यशोगान, तो यशः धनगान, यहां पर यह विसर्ग था, इसके बाद व्यंजन आ गया तो ये बन गया जो हमारा विसर्ग है वो ओ में परिवर्तित हो गया, यशोगान, ठीक।
ऐसे देखो, ऐसे आपने देखा होगा मनः धन रथा, क्या हो जाता है? मनोरथा, ठीक। मनः धन हर, मनोहर। तो ये बेटा एग्ज़ाम्पल बहुत जरूरी है, एग्ज़ाम्पल अक्सर पूछे जाते हैं ये वाले, क्योंकि ये हमको ऐसे लगते हैं जैसे हमारे कैसे हों, कुछ तो हमें स्वर संधि के जैसे लगते हैं और कुछ व्यंजन संधि जैसे लग जाते हैं। लेकिन इसमें देखो, जैसे आपका यशोगान, यशः धनगान, सरह धनज, मनः धनज, ठीक। तो मनोज, सरोज, यशोगान, मनः धन हर, मन को हरण करने वाला मनोहर, तो मनः धन हर, मनोहर में कौन सी संधि हो जाएगी? विसर्ग संधि, क्योंकि मनः पहले आया, ठीक। सराह धन रूह सरोरुह, यशः धन दा यशोदा। देखो इनका विच्छेद जरूर देखना, यशोदा का संधि विच्छेद आ जाए तो क्या करोगे? यशः धन दा, ठीक। यश को देने वाला, यश को देने वाली, ठीक। अधोभाग, अधा धन भाग, ठीक। पयोद, पया धन दा, यश को पय को धारण करने वाला, ठीक, पयोद, ऐसे हो जाएगा। मन को हरण करने वाला, ठीक, ऐसे। देखो यहां पर भी वही आया कि अगर विसर्ग है, आ है तो ओ हो जाएगा। जैसे मना धन अनुकूल, मनो मनो अनुकूल हो जाएगा। क्या हो जाएगा? मनो अनुकूल हो जाएगा। देखो मनोभिलाषा हो गया, मना धन अभिलाषा, मनोभिलाषा, ठीक। मना धन अभिलाषा, मनोभिलाषा। तेजा असी, तेजो असी, क्या बन गया? कुल मिला के विसर्ग को ओ कर देना है, विसर्ग को ओ कर देना है, ये आपका जुड़ जाएगा तेजोस। आगे देखो, अच्छा जैसे देखो कह रहे हैं यदि विसर्ग के पूर्व ई और उ आए, विसर्ग के पूर्व, देखो जैसे यहां पर विसर्ग है, इसके पूर्व ई है कि नहीं है? देखो ऐसे ही तो लिखेंगे, ना में ई है और इसके बाद विसर्ग है, तो विसर्ग के पूर्व अगर कह रहे हैं ई या उ आए तथा बाद में चा, छा या शा व्यंजन आए तो विसर्ग शा में परिवर्तित हो जाएगा। ये जो विसर्ग है ये शा में परिवर्तित हो जाएगा अगर चा, छा या चा आ रहा है तो। देखो जैसे निह और चय, तो अब यहां पर विसर्ग के बाद क्या आया? चा आया, विसर्ग के पूर्व ई है, तो विसर्ग किसमें परिवर्तित हो जाएगा? चा में, तो निश्चय बन गया। ऐसे देखो नी के बाद छा आ रहा है तो भैया ये तो हमारा सा में परिवर्तित हो जाएगा, निश्चल। दुह चरित, तो दु देखो विसर्ग के बाद चा आ रहा है, इसके पहले उ है, तो इसको सा में परिवर्तित कर दो, किसमें परिवर्तित हो जाएगा? ऐसे दुशासन चा आ रहा है, ठीक।
तो ये आपकी बेटा आज संधियाँ देखो, थोड़ा संधियों के लिए दो क्लासें ज़रूरी थी, क्योंकि अगर हम एक क्लास में केवल स्वर संधि बताते तो ये कुछ चीज़ें आपके लिए रह जाती, है ना? तो कंप्लीट करते चलें, भले कुछ क्लासेस एक्स्ट्रा हो जाएँ तो चलेगा। ऐसे देखो, यहाँ पर बता रहे हैं कि अगर ई उ के बाद विसर्ग आए, ता था सा आए, वहाँ पर चा छा और कौन सा वाला सा था, देखो ये समझने वाली चीज़ है। वहाँ पर क्या था, चा छा और शा, तो वो हमारा इस वाली सा में परिवर्तित हो जाता था। यहाँ ता था और सा है तो ये इस वाले में परिवर्तित हो जाएगा, ठीक। अगर चा छा और शा है तो उसमें परिवर्तित हो जाता था, अगर ता था और सा है तो इसमें परिवर्तित हो जाएगा। जैसे देखो दुह साहस, तो यहाँ पर ये वाला ता, कौन सा दंत सा है, तो अब यहाँ पर ये दंत सा आ जाएगा। निसंग तो निस्संग, निह तेज ता है तो ता भी ये हमारा तालव्य सा में हो जाए, उसमें दंत सा में हो जाएगा, ठीक, तो निस्तेज हो जाएगा। इसके बाद देखो निसंतान, निसंतान है ना, क्योंकि सा आ रहा है, ता आता या हमारा था आता या सा आए ये वाला, तो ये कोई भी आए वो हमारे दंत सा में परिवर्तित हो जाएंगे, वहां पर तालव्य सा में परिवर्तित हो जाते थे। अब देखो कुछ अपवाद देख लो, ये इंपॉर्टेंट है। अपवाद देख लो, जैसे नमः धन ते, तो क्या बन गया, नमः धन ते, जो हमारे विसर्ग हैं वो किसमें परिवर्तित हो गए, हाँ सा में। कौन से सा में, दंत सा में। नमः धनते नमस्ते, ये देखो क्या होता है ऐसे, पुरा धनकार पुरस्कार, नमः धनकार नमस्कार, ठीक, ऐसे करके बस विसर्ग की जगह हमें दंत सा लगा देनी है। भास्करा भा धन कर, या भास्करा नहीं लिखा, अगर केवल भास्कर लिखा है तो भा विसर्ग धन कर, ठीक। अब यहाँ भा विसर्ग पति लिखा है तो ये हमारा सा में हो जाएगा, भास्पति हो जाएगा, ठीक। यहाँ तक आपका हो गया। तो ये बेटा देखना जरूर, ये इंपॉर्टेंट हैं, ये जितने भी हैं पुरस्कार, इसमें सिंपल सा पूछ लेगा कौन सी संधि है, विसर्ग संधि, कौन सी संधि है। अब ये कंफ्यूज नहीं होगे कि यहाँ पर ये वाला सा बनेगा कि ये वाला सा बनेगा, क्योंकि नियम पढ़ रखे हो कि अब यह इनमें हमारा ये वाला सा बन जाएगा, ठीक। देखो अब हम लोगों ने पहले देखा कि अगर चाचा है या शाह है तो शाह में परिवर्तित हो जाता था, ता, था या सा है तो वो सा में परिवर्तित हो जाता था। अब कुछ वर्ण ऐसे हैं जैसे का, टा, ठा, पा, फा, अगर ये व्यंजन आए तो आपका ये वाला सा मूर्धन्य सा में परिवर्तित हो जाते हैं। किसमें परिवर्तित हो जाते हैं? मूर्धन्य सा में। तो देखो जैसे दुह धन कर, तो क्या हो गया? दुष्कर। दुह धन फल, दुसफल। निधन पाप, निष्पाप। और वैसे भी लिखते रहते हो तो यही वाली सा तो बनाते हो, बताओ। आविष्कार लिखते हो तो क्या आप ये वाली सा बनाते हो, बताओ। आविष्कार में यही वाली सा तो बनाते हो, ये वाली, है ना। अभिधनकार, आविष्कार, वही देखो आविधनकार, आविष्कार। तो बेटा ये बन जाएगा आपका, जब आपके अगर ह्रस्व ई हो, ह्रस्व उ हो, देखो ह्रस्व ई हो या ह्रस्व उ हो, इसके बाद आपका विसर्ग हो, फिर इसके बाद का हो, टा हो, खा हो, पा हो, फा हो। तो ये बेटा हमारा जो आ, कौन सा बीच में विसर्ग की जगह कौन सा आ जाएगा सा, ये वाला सा आ जाएगा विसर्ग की जगह में, ठीक। विसर्ग की जगह में कौन सा सा आ जाएगा? मूर्धन्य सा आ जाएगा। जैसे दुष्प्रहार है, दूधन प्रहार। अच्छा निष्कंटक का देखो, निधन कंटक क्या बन गया? निष्कंटक। मतलब विसर्ग हमारा देखो सिंपल सा, निधन कंटक, ये जो विसर्ग है ये हमारा यही सेम, इसको जोड़ के लिख दो, इसको कट कर दो, देखो निष्कंटक वही लिखा है, ऐसे करके बन जाएगा, ठीक। आगे चलें हम लोग। देखो नियम इसलिए पढ़ाई दे रहे हैं, आगे कभी इन फ्यूचर आप लोग क्लास देख लो या कुछ कोई नियम नहीं समझ में आ रहा तो एक बार पुनः आप लोग इसको देख सकते हो, ठीक। तो उससे क्या हो जाएगा, नियम इसमें पढ़ा दिए जाएंगे, बता दिए जाएंगे। देखो नियम आप लोग भी पढ़ सकते हो, लेकिन यहाँ पर थोड़ा समझा दिया जाएगा। और पीडीएफ से इसलिए आप लोगों को बता दिया जिससे जल्दी हो सके, है ना। नहीं तो पूरी व्यंजन और पूरी स्वर व्यंजन और विसर्ग संधियाँ एक दिन में या एक घंटे की क्लास में हमारी समझ से ना हो पाती, या तो फिर ओवर ऐसे ही बता दिया जाता, है ना। तो देखो यहाँ पर देख लो, यदि विसर्ग के पहले स्वर हो, क्या हो, कौन सा स्वर हो, तो आ और आ स्वरों को छोड़ के बाकी कोई सा भी स्वर हो, और बाद में घोष वर्ण आए तो विसर्ग रा में परिवर्तित हो जाता है। जैसे देखो विसर्ग किसमें परिवर्तित हो जाएगा, पहले विसर्ग को आपने शा में परिवर्तित किया, फिर इस वाले सा में परिवर्तित किया, इस वाले सा में परिवर्तित किया, अब रा में परिवर्तित, ठीक। देखो जैसे निधन अक्षर, ठीक, तो क्या हो गया? हाँ, तो देखो जो पहले, जो ये बता रहे हैं कि जो विसर्ग के पहले हो स्वर, वो आ और आ के अलावा कोई अलग हो, ठीक। कौन सा? विसर्ग के पहले जो स्वर है हो वो कैसा हो? आ या आ ना हो, मतलब आ ना हो बाकी कोई भी हो। तो देखो यहां पर विसर्ग के पहले कौन सा स्वर है? ई है, ऐसे लिखा है ना और ई, ठीक, तो हो गया ई, ठीक। इसके बाद आपका विसर्ग है, तो विसर्ग के पूर्व कैसा है? ई है, स्वर है, आ आ के अलावा है। इसके बाद फिर अक्षर। अब बता रहे हैं कि जो हमारा विसर्ग है वो किसमें परिवर्तित हो जाएगा? रा में। तो बस अब इसको वैसे ही लिख दो, नी और विसर्ग की जगह रा लिख दो, और ये रा हमारा रा में जब ये आ जुड़ेगा तो ये हट जाएगा, तो निरक्षर बन जाएगा। समझ में आया? ये दिख रहा है? ज़्यादा येलो है, रेड वाला ले लें, ये अच्छा ब्लू लेके देखते हैं, ठीक। देखो ऐसे ही निधन झर तो निर्झर हो जाएगा, ठीक, क्योंकि विसर्ग में ये विसर्ग हमारा किसमें परिवर्तित हो जाएगा? रा में परिवर्तित हो जाएगा। तो भैया ऐसे रा बनाओगे, इसके बाद इस रा को अब ना कोई आगे इसके स्वर है, तो अब इसको हमने ऊपर कर देंगे, निर्झर बन जाएगा। निधनजन तो निर्जन है, तो ये भी रहा ना, जुड़ंती रा लगा दी जाती है, है तो ये भी रहा। ऐसे दुह धन गम दुर्गम हो जाएगा, ठीक। समझ में आया बेटा? कहाँ चला गया? चलो इसका आज हम लोगों की ये वाली लगभग हो गई, ठीक, क्लास। ये देखो तो निधनजन निर्जन है, है ना, ऐसे करके अब ये लास्ट और थोड़ा बचा है, एक बार देख लेते हैं। कुछ अपवाद बेटा देख लो इसके। अपवाद क्या है? जैसे अपवाद में आपका पुनः अवलोकन, तो देखो पुनरावलोकन हो जाएगा, ठीक, ये हमारा विसर्ग रा में परिवर्तित हो गया, पुनः अपि पुनरपि हो गया। यहाँ देखो क्या है कि हमारा विसर्ग के पहले आकार है, लेकिन ये अपवाद में आ जाएंगे। अंतःद्वंद अंतर्द्वंद, ये एक बार पढ़ना जरूर। पुनः धन ईक्षण पुनरीक्षण, पुनः धन उक्ति पुनरुक्ति, पुनः निर्माण पुनर्निर्माण, पुनः अपि पुनरपि। तो ये एक बार समझना, एक बार पढ़ना, तभी क्लियर होगा कि यार इसमें विसर्ग है। पुनः, क्योंकि जो बच्चे संस्कृत के टच में नहीं है उनको थोड़ा ऑड लगेगा। पुनः अपि जो संस्कृत के टच में है, संस्कृत पढ़ना है, उनको बड़ा सिंपल लग रहा होगा। पुनः अपि पुनरपि, है ना, पुनः अवलोकन पुनरावलोकन। तो ऐसे करके जो लास्ट वाला पेज थोड़ा बचा है, हम लोग एक बार देख लें।
ई विसर्ग या उ विसर्ग के पश्चात रा आए, ठीक? तो वहाँ क्या हो जाता है? ई विसर्ग ई में तथा उ विसर्ग उ में परिवर्तित हो जाता है। जैसे देखो, निह धन रोग तो यहाँ जो ई है ना, अब ये किसमें परिवर्तित हो गया? दीर्घ ई में हो गया। देखो, अगर ई हमारा किसमें हो जाएगा? दीर्घ ई में। उ किसमें हो जाएगा? दीर्घ उ में हो जाएगा। निहरोग तो नीरोग बन गया। निहरव तो नीरव बन गया। नीरंध्र तो नीरंध्र बन गया। ठीक, कोई समस्या? जैसे देखो अच्छा दुह और राज है, दुह राज तो ये हमारा उकार है, ये दीर्घ उ में परिवर्तित हो जाएगा, दूराज दूराज हो गया। निह धन रस तो क्या बन गया? नीरस। ऐसे बना है, अगर हम इसका विच्छेद करेंगे तो निह धन रस होगा, लेकिन वैसे क्या हो जाएगा? ऐसे नीरस हो जाएगा, ठीक। तो इसके बाद देखो ये हम लोगों का हो गया। अब हमारी समझ से जितने भी आपके नियम थे ना, नियम कायदे कानून, वो सब हो गए। बाकी आप लोग इस, इसके एग्जाम्पल देखिएगा तो आप लोगों को ज़्यादा क्लियर हो जाएगा, ठीक। तपाबल, ये देखो अन्य उदाहरण में आ जाएंगे, तपाबल, तपोबल, मनानीत, मनोनीत, है ना। तो ये बेटा आज से हम लोगों का जो संधि प्रकरण था, संधि प्रकरण हम लोगों ने कर लिया क्या, कंप्लीट। इसकी जो पीडीएफ है वो आपको AD SMART CLASSES के टेलीग्राम ग्रुप में, ठीक, इसके आपको टेलीग्राम ग्रुप में आप लोग जाइएगा एक बार, तो एक बार हम फिर बोल देंगे तो ये डाल दी जाएगी पीडीएफ, आप लोगों को उपलब्ध करा दी जाएंगी। तो पहले आप लोग क्लास तो देख ही चुके हो, फिर भी नहीं समझ में आता तो आप लोग पीडीएफ देखिए, प्रैक्टिस लगाइए, फिर जो भी क्वेश्चन हो तो हम लोग कुछ दिन बाद अभी एक दो क्लास के बाद से लाइव क्लासेस चलाएंगे, जिसमें अगर कोई कंफ्यूजन है या कुछ क्वेश्चन पूछना है या कुछ भी है तो आप लोग वो भी पूछ सकते हो। धीरे धीरे लाइव क्लासेस में भी आएंगे, तो जिसको समय मिले तो ज़रूर से ज़रूर जुड़ें और अपने जो भी क्वेश्चंस हैं या जो चीज़ें नहीं समझ में आती हैं वो ज़रूर यहाँ पर आप लोग क्वेश्चन कर सकते हैं। जहाँ तक हो सकेगा हम लोग बताने का प्रयास करेंगे, आपकी समस्या का समाधान करने की कोशिश की जाएगी। तो आज हम लोगों का आज से बेटा संधि हो गई और कल हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। तो कल की क्लास रहेगी समास की, और समास ये भी एक अपने आप में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, प्रश्न पत्र में जरूर आता है, है ना, जितने भी एग्जाम है उनमें आता है। तो आज की क्लास फिर यहीं तक रखते हैं, मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए जो है नमस्कार, ख्याल रखिए अपना सब लोग। और फिर हम लोग इसमें प्रैक्टिस ज़रूर करेंगे, प्रैक्टिस आप लोग भी करिए, जहाँ जहाँ उसको मिले क्वेश्चन प्रीवियस ईयर वो करिए, बाकी फिर हम लोग नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं। हो गया।